संबित पात्रा कर रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस, आइए देखते हैं।
एक मैंशन है, दूसरा उससे भी महँगा है फोर मिलियन पाउंड्स का, तीसरा उससे भी महँगा है पाँच मिलियन पाउंड्स का, और छह फ्लैट्स। आप सोचिए आठ नौ प्रॉपर्टी ऐसे रॉबर्ट वाड्रा ने लंदन के अंदर जमा के रखा हुआ है। उसी विषय को लेकर आज वो ईडी में जा रहे हैं। देखिए, एक पेट्रोलियम डील साइन हुआ था यूपीए वन के समय 2009 में। इस डील का जो किकबैक मिला है और जो खुलासे अभी हो रहे हैं, वो किकबैक्स गए हैं एक कंपनी को, जिस कंपनी का नाम है सिंटैक इंटरनेशनल। सिंटैक इंटरनेशनल। और ये कंपनी आपको जान के आश्चर्य होगा बंधुओं, ये कंपनी किसी और की नहीं बल्कि रॉबर्ट वाड्रा के दाहिने हाथ और आर्म्स डीलर संजय भंडारी की है। इसी सिंटैक कंपनी ने जब पेट्रोलियम डील से 1.9 मिलियन 1.9 मिलियन पाउंड की फ्लैट खरीदी तो ये किकबैक इसी पेट्रोलियम डील से आया था। इस सिंटैक कंपनी ने ये पूरा मैंशन, जो ब्राइटन स्क्वायर वाला मैंशन है, वो खरीदा वोर्टेक्स कंपनी से। वोर्टेक्स कंपनी का शेयर ट्रांसफर किया गया स्काईलाइट एफजेडई नामक कंपनी को, स्काईलाइट एफजेडई नामक कंपनी को। और इस पूरे प्रकरण में the man who was central to the whole procedure, जिसने मैंशन परचेज किया एक तरह से, वो दुबई बेस्ड बिजनेसमैन का नाम है C C Thampi. C C Thampi, through a company called Skylight FZE. The company has account in Sharjah and you would be astonished, आपको जान के आश्चर्य होगा कि ये जो सीसी थम्पी हैं, जो रॉबर्ट वाड्रा के लिए, संजय भंडारी के लिए काम कर रहे थे, ये सीसी थम्पी का ईडी अर्थात एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जाँच कर रही थी हजार करोड़ रुपए के फेमा वायलेशन केस में। हजार करोड़ रुपए के फेमा वायलेशन केस में इसका जाँच हो रहा था और यह व्यक्ति रॉबर्ट वाड्रा और स्काईलाइट हॉस्पिटैलिटी व स्काईलाइट एफजेडी व मनोज अरोड़ा, संजय भंडारी, इन सब के कॉकस में काम करता हुआ किस प्रकार रॉबर्ट वाड्रा को फायदा पहुँचाया जा सके उसमें लगा हुआ था। बंधुओं, कई अखबारों में भी छपा है, मगर आज हम तथ्यात्मक ढंग से कह सकते हैं कि months after the petroleum deal was okayed in 2009, money was transferred into the account of Skylight. Directly उस पेट्रोलियम डील का मनी स्काईलाइट के अकाउंट में गया and it was in dirhams, जो दुबई की करेंसी है उसमें गया। अप्रैल 2010 में यह पैसा स्काईलाइट के अकाउंट में गया है।
आज ये जो पूछताछ भी हो रही है और जो तथ्य हमारे सामने आ रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो हम राउंड ट्रिपिंग की बात करते हैं, काले पैसे को, ब्लैक मनी को सफेद करने की जो प्रक्रिया है जिसको राउंड ट्रिपिंग कहा जाता है, वो सिंटैक कंपनी के माध्यम से रॉबर्ट वाड्रा ने अपने किकबैक पैसे को एक राउंड ट्रिपिंग कराया है। एक और प्रॉपर्टी है जिसके विषय में आज तक जिक्र नहीं हुआ है। In the hush hush voices, people have been discussing about it. But today from this high dais, we would like to keep this property in front of you. And we would like to ask a few questions also. There is a property in the Malcha Marg. You know, in Delhi there is a place which is a high security diplomatic enclave, Malcha Marg. There is a property in Malcha Marg which is owned by one Jagdish Sharma. Jagdish Sharma कौन है? वो रॉबर्ट वाड्रा के स्पेशल मित्र हैं। He is a special aide of Robert Vadra. Jagdish Sharma ji से भी पूछताछ हो रही है।
तो संबित पात्रा यहाँ पर रॉबर्ट वाड्रा समेत कांग्रेस पर हमलावर।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।